नमस्कार फटाफट बलेचिन मैं आप सभी कपहत पॉस्वागत और मैं हूँ आपके साथ नेहार इटी चली शिरू करते देश दूनिया की बड़ी खबरे फटाफट अंदास में भारत में पिछल 24 घंटे में सामने आए 9983 मामली कुल संक्रमित संख्या 2,56,611 पर पहुची 24 घंटे में गई 204 मरीजों की जान कोरोना काल के बीच देश में कंटेंटमेंट जोन को छोड़कर कई शहरों में खुले धार्मिक स्थर सोशल डिस्टेंसिंग और शर्तों का करना होगा पालन शिव सेना द्वारा सवार उठाय जाने के बाद मुख्य मंत्री उद्धव ठाकरे से मिले सोनुसूद उद्धव ठाकरे ने की तारीफ संजराउथ ने सामना में प्रवासी मजदूरों की मदद को लेकर साधा था निशाना F.I.R. दर्ज होने के बाद गंगाराम अस्पताल की सफाई बताया लिपिक की गलती कोरोना जाज की नमूने में एप का इस्तिमाल नहीं होने पर देली सरकार ने की थी शिकाया P.I.B. के प्रधान महानी देश के एस धतबालिया कोरोना वारिस संक्रमित एम्स में भरती नैशनल मीडिया सेंटर को किया गया बंद 78 वर्षे भारती अमेरिकी समुदाई के निता रमेश पटिल का कोरोना से निधन भारती राजदूत तरंजीत सिंग संधू ने निधन पर जिताया शुप भाजपा कातावा 40 लाग फेस्बुक यूजर्स ने देखी अमिर्शा की वर्चुल रैली बिहार में इस साल के अंत में हुने विधान सभाचनाव शाने रैली में आरज़ेडी पर साधा निशाना कंणर फिल्मों के अभीनिता चिरंजीवी सर्जा का दिल का दौरा पढ़ने से निधन 49 साल के थे अभीनिता अंतिम दर्शन के लिए उमड़ा प्रशन सकू का हुजू दुनिया भर में कोरोना संक्रमितों की संख्या 70 लाग के पार 77 प्रतीशत मामले 15 देशों से 4 लाग से अधिक मौते शोपिया में 4 और आतंकी मारे गए 3 जवान जखमी 24 घंटे में 9 आतंकी धेर किये गए सेना और पुलीस ने चलाया अभियान फिटाफ़ट बुलेटिन में फिलाल इतना ही देश दुनिया के अने बड़ी खबरों को जानने के लिए आप सबसे पहले विजिट कीजे वेबड़ीन.com पर और इसी के साथ दीजिए अजाज़त नमस्कार